While loop और do while loop के बीच में तीन डिफरेंस हम आज पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला डिफरेंस जो है, the loop will not execute at all if the condition is not satisfied. यानी while loop रन ही नहीं करेगा, एग्जीक्यूट करेगा ही नहीं अगर मेरे दिया, द्वारा दिया गया कंडीशन फॉल्स है, यानी कि मेरे द्वारा दिया गया कंडीशन अगर सेटिस्फाई नहीं करता तो वो लूप एग्जीक्यूट बिल्कुल नहीं करेगा। वहीं do while loop will execute at least once. Do while loop कम से कम एक बार एग्जीक्यूट करता है अगर मेरा कंडीशन फॉल्स है फिर भी। इससे रिलेटेड मैं दो एग्जांपल आपको बताऊंगा आज, ताकि आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आए कि इन दोनों के बीच के डिफरेंसेस क्या-क्या हैं। सेकंड पॉइंट जो हमारा है while loop का, it checks the condition first and then execution begins. While loop में सबसे पहले कंडीशन को चेक किया जाता है और अगर कंडीशन सही हुआ तो ही एग्जीक्यूशन होगा, लेकिन do while में इसका जस्ट अपोजिट होता है। It checks the condition after execution the loop once. Do while loop में कंडीशन चेक होते हैं, लेकिन उस लूप के एक बार एग्जीक्यूट करने के बाद, यानी कि बिना कंडीशन को चेक किए ही लूप शुरू में एक बार कम से कम रन कर लेता है, उसके बाद वो कंडीशन का चेक होता है कि वो कंडीशन सही है या गलत। While loop को हम एंट्री कंट्रोल लूप भी कहते हैं, वहीं do while loop को हम एग्जिट कंट्रोल्ड लूप कहते हैं। और इसके पीछे का वजह क्या है हम अगले स्लाइड में देखेंगे। सपोज कर लें कि हमारे पास तीन वेरिएबल हैं, पी, आर और टी, तीनों के टाइप इंटीजर हैं। ये एग्जाम्पल हमने पिछला वीडियो में देखा है। और डबल टाइप का तीन वेरिएबल पी और एस आई, और पी आर टी में कुछ वैल्यू है और पी और एस आई को हमने 0.0 से इनिशियलाइज किया है, क्योंकि ये जो पी आर टी है इंटीजर टाइप का, इसमें डायनामिकली हम वैल्यू डाल चुके हैं, इसीलिए इसे इनिशियलाइज करने का और ज़रूरत नहीं होता। लेकिन चूंकि ये जो डबल टाइप का वेरिएबल पी और एस आई है, ये वैल्यू इसमें एंटर नहीं किया गया है, इसीलिए इसे इनिशियलाइज किया गया है। और इनिशियलाइज करने का वजह यही है कि इसमें कुछ अननेसेसरी गार्बेज वैल्यूज स्टोर ना हो जाए। अगला हमारा है do and उसके बाद हमारा कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट होता है और इसके अंदर में हमारा स्टेटमेंट लिखते हैं। S I that is simple interest is equal to P into R into T whole divided by 100.0। इससे एस आई कैलकुलेट हो जाएगा। फिर P equal to P plus S I that is the payable amount, and last में हम उस पेएबल अमाउंट को प्रिंट कर देंगे। और याद रखेंगे कि जो do while loop होता है उसमें कंडीशन हम अभी तक डाले नहीं हैं, कंडीशन होता है लास्ट में while p is less than equal to 1000। और बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कि यहाँ पर देखें एक सेमी कॉलन लगाया हुआ है, इसको आप मार्क करिएगा अच्छे से।
वहीं हम अगर देखें while loop को, तो while loop में भी चलो मान लेते हैं इसी सेम प्रोग्रामिंग को लिखते हैं, p equal to thousand, r equal to ten and t equal to one. Double p equal to zero point zero and S I equal to zero point zero, जो कि इसमें हम लोग वेरिएबल लिए हैं, सेम वेरिएबल यहाँ भी लिया गया है। अब हम इसमें while loop को एग्जीक्यूट करेंगे, यानी कि while p is less than equal to thousand, लेकिन यहाँ पर देखें while में सेमी कॉलन है और यहाँ पर while में सेमी कॉलन नहीं है। कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट होंगे और उसके बाद जो स्टेटमेंट्स हैं हमारे पास वो हम इसके अंदर लिख देंगे। अब इन दोनों लूप को, यानी कि दोनों कोड्स को अब देखें अच्छे से। ये जो मेरा पहला वाला कोड है, इस कोड में do while का यूज किया गया है। Do while में क्या होता है, बिना कंडीशन को चेक किए, शुरू में कोई कंडीशन चेक नहीं हो रहा है, लेकिन ये लूप एग्जीक्यूट कर रहा है। यानी कि while loop में बिना कंडीशन के चेक किए भी ये लूप एक बार एग्जीक्यूट कर सकता है। यानी अगर मेरा कंडीशन फॉल्स भी होता है ना, तो भी ये लूप कम से कम एक बार रन करेगा। वहीं अगर while loop का बात करें तो इसमें शुरू में ही कंडीशन को चेक किया जा रहा है। अगर ये कंडीशन पहली बार में फॉल्स हो जाएगा तो ये लूप रन ही नहीं करेगा। इसीलिए इस do while में कम से कम एक बार लूप रन करेगा ही करेगा, लेकिन while loop में ऐसा नहीं होता है। दूसरी बात, do while loop को एग्जिट कंट्रोल लूप कहा जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि while loop का जो कंडीशन का एग्जीक्यूशन है वो सबसे लास्ट में होता है, यानी कि लूप के एग्जिट पॉइंट पर होता है, इसीलिए do while को एग्जिट कंट्रोल लूप भी कहा जाता है। वहीं अगर बात करें कि while loop में, तो while loop में कंडीशन शुरू में ही चेक किया जाता है। जब ये लूप में एंट्री कर रहा है कंट्रोल हमारा, तभी इसको चेक कर लेते हैं, इसीलिए इसे एंट्री कंट्रोल लूप भी कहा जाता है।